हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं एक number YouTube channel Gyan for exam. इस वीडियो में आपको दिया जाएगा बिहार दरोगा स्पेशल जीके से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न, जिसके अंतर्गत एडुटेरिया पब्लिकेशन का 5000 एमसीक्यू जो लाया गया था उसका हम लोग डेली एक एक वीडियो आपसे शेयर कर रहे हैं। तो आज का ये वीडियो होगा सेट नंबर 10। इससे पहले 9 वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिए गए हैं, अगर आप वो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जा कर के आप ज़रूर देख लेंगे। आज का जो सभी 50 महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे वो कुछ इस प्रकार से होंगे। तो आइए चलते हैं प्रश्न नंबर एक पर। पहला प्रश्न कहता है कि अबुल हसन नामक चित्रकार किस शासक का दरबारी था। तो प्रश्न का आंसर आप देने से पहले सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें और वीडियो को एक बार अपने दोस्तों तक सभी ग्रुप में शेयर करके जरूर आएंगे। इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 1000 लाइक का, तो आप अपने सभी दोस्तों तक शेयर करके 1000 लाइक और व्यूज को ज़रूर पूरा करें। और आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल जो है 60,000 लोगों का परिवार बनने में मात्र कुछ ही दूर है, तो आप इसको शेयर करके Subscribe लोगों से करा करके यह भी पूरा कर दें। तो आपसे ये छोटी सी सहयोग की उम्मीद रहेगी। और हम चलते हैं पहला सवाल पे। तो कहता है कि अबुल हसन नामक चित्रकार किस शासक का दरबारी था। सही आंसर हो जाएगा हमारा जहांगीर के दरबार में। दूसरा सवाल है कि निम्नलिखित में से किन राज्यों की सीमाएं बांग्लादेश से मिलती है। मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम और असम। इन सभी में अगर देखा जाए तो किसका मिलेगा, तो इन सभी में आपके सभी जितने भी राज्य हैं यहाँ पर दिए गए वो सभी की सीमा बांग्लादेश से लगती है। और आपको यह भी पता होगा कि बांग्लादेश भारत की सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है। सवाल नंबर तीन कहता है कि पश्चिम घाट की निम्नांकित पहाड़ियों का उत्तर से दक्षिण सही क्रम है। एक नंबर का सवाल है और बहुत ही बेहतरीन सवाल है, ये अक्सर हमसे पूछा जाता है। तो जब भी अगर इस तरह से सवाल आए तो ध्यान रखेंगे कि पश्चिम घाट से उत्तर से दक्षिण यानी कि ऊपर से नीचे की ओर जो पहाड़ियाँ दी गई है वह है नीलगिरी, फिर अन्नामलाई, उसके बाद इलायची की पहाड़ी। इलायची की ही पहाड़ी को हम कार्डमम की पहाड़ी भी कहते हैं। चार नंबर सवाल है कि भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है। तो भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य ये मुख्य रूप से गोवा के अंतर्गत स्थित है, ऑप्शन नंबर सी। पांचवा सवाल और बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि वर्षा जल का पीएच मान कितना होने पर हम उसे अम्ल वर्षा की संज्ञा देते हैं। तो वर्षा जल जो है ये 5.5 से कम अगर उसका पीएच मान हो जाए तो वह अम्लीय वर्षा के रूप में जाना जाता है। छः नंबर सवाल है कि संविधान सभा के लिए चुनाव कब हुआ था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा संविधान सभा के लिए चुनाव हुआ था जुलाई और अगस्त 1946 के आसपास में।
संविधान का वह कौन सा भाग है जिसे लागू करवाने के लिए व्यक्ति सीधे उच्चतम न्यायालय में जा सकता है? भाग तीन, भाग चार, भाग पाँच और भाग छः। तो अगर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा हमारा भाग एक। भाग एक यानी कि मौलिक अधिकार से संबंधित है। आर्टिकल 12 से 35 तक के बीच में मौलिक अधिकार जिसे हम अमेरिका से प्राप्त किए हैं, इसको लागू करवाने के लिए आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट तक जा सकते हैं। सवाल नंबर आठवां कहता है कि स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत किस अधिवेशन के बाद हुई? तो स्वदेशी आंदोलन यानी कि 1905 आपको याद होगा, 1905 के अंतर्गत स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुई थी और उस समय बनारस अधिवेशन चल रहा था। Option number C. Champaran सत्याग्रह के प्रमुख किसान नेता कौन थे? चंपारण सत्याग्रह आपको पता होगा 1917 में हुई थी और जिसको निर्धारित करने के लिए महात्मा गांधी को बुलाया गया था और उस समय के प्रमुख किसान जो थे राजकुमार शुक्ल थे। दसवां और इम्पोर्टेंट सवाल कहता है कि निम्नांकित में से कौन प्रत्यक्ष कर नहीं है, यानी कि इनडायरेक्ट टैक्स नहीं है। निगम कर, आय कर और सीमा शुल्क, इन सभी में अगर देखेंगे तो जो सीमा शुल्क है, बॉर्डर टैक्स, ये प्रत्यक्ष नहीं अप्रत्यक्ष कर है। तो ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल, सवाल नंबर ग्यारह कहता है कि कार्नेटाइट किस धातु का अयस्क या खनिज है? कार्नेटाइट की अगर बात करें तो कार्नेटाइट ये मुख्य रूप से यूरेनियम का अयस्क है। द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक कौन है? तो आपने द्विनाम पद्धति नाम सुना होगा, साइंस के अंतर्गत बायोलॉजी में पढ़ने के लिए मिलता है। तो द्विनाम पद्धति यानी कि बायोनोमियल सिस्टम के जनक के रूप में लीनियस को जाना जाता है। किस संविधान संशोधन द्वारा एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाने संबंधी प्रावधान किया गया है? सातवां, चौबीसवां, बयालीसवां या चौवालीसवां? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सातवां संविधान संशोधन के तहत एक ही व्यक्ति दो या अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकते हैं। चौदह नंबर है कि बिहार में पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनरावलोकन करने के लिए निम्न में से कौन राज्य वित्त आयोग का गठन करेगा? तो राज्य वित्त आयोग का गठन हमेशा राज्यपाल करता है और केंद्रीय वित्त आयोग का गठन राष्ट्रपति करता है। गीत गोविंद के रचयिता जयदेव की शासक के दरबारी कवि थे। तो जयदेव जो है ये मुख्य रूप से आपको मिलेंगे कहाँ पे? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा लक्ष्मण सेन के। गीत गोविंद के रचयिता जयदेव लक्ष्मण सेन के दरबारी कवि थे। सोलह नंबर सवाल कहता है कि हंटर कमीशन की रिपोर्ट में किसके विकास पर जोर दिया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, प्राथमिक शिक्षा पर। आपसे सवाल है कि हंटर कमीशन किस वर्ष लाया गया था? और एक सवाल और है कि हंटर आयोग किस लिए आया था? एक हंटर आयोग है, एक हंटर कमीशन है। आयोग की भी जानकारी कमेंट में देंगे। सत्रह नंबर सवाल कहता है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 244 संबंधित है। तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 244 का संबंध अनुसूचित क्षेत्र और जनजाति क्षेत्रों का प्रशासन से है, ऑप्शन नंबर ए।
बिहार में पंचायत का मुखिया अपना त्याग पत्र किसको देगा? तो बिहार के अंतर्गत यानी कि जो पंचायत होता है वो जिला पंचायत राज पदाधिकारी को देता है। तो आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, जिला पंचायत राज पदाधिकारी को बिहार का पंचायत मुखिया अपना त्याग पत्र देता है। निम्नलिखित में से कौन सा देश भू आवेशित नहीं है, यानी कि पूरी तरह से चारों तरफ से स्थल से घिरा हुआ नहीं है? अफगानिस्तान, मंगोलिया, बोलीविया या रूस। तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, रूस। रूस जो है ये भू आवेशित नहीं है। बीस नंबर सवाल कहता है कि किस बौद्ध संगीति के दौरान विनय पिटक और सूत्र पिटक की रचना की गई थी? तो ध्यान रखना है विनय पिटक और सूत्र पिटक की रचना पहली में हुई थी, जबकि अभिधम्म पिटक की रचना तीसरा में हुआ था। आपको बताना है कि टोटल बौद्ध संगीति कितने हुए हैं। इक्कीस नंबर है कि उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय चुनावों के बाद कांग्रेस ने कुल कितने प्रांतों में सरकार बनाई थी? तो कांग्रेस का जो पूर्ण बहुमत था उन सभी को मिलाकर के उसने आठ राज्यों में अपना कुल सरकार बनाया। एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? तो एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत का प्रतिपादन बीडल और टैटम के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। तेईस नंबर देखेंगे, सुमेलित करने वाला है और सुमेलित करके इसको मिलाना है, तो मिलान कीजिए। कहता है कि इरेप्सिन, इरेप्सिन जो है इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी है, मिलान कर लेंगे। इरेप्सिन जो है पॉलीपेप्टाइड को अमीनो अम्ल में बदलता है। उसके बाद माल्टेज जो है ये माल्टेज को ग्लूकोज में बदलता है। लाइपेज की बात करें तो शेष वसाओं को अम्लीय अम्ल तथा ग्लिसरॉल में बदलेगा। सुक्रेज जो है सुक्रोज को फ्रक्टोज में बदलता है। इरेप्सिन पॉलीपेप्टाइड को अमीनो अम्ल में, माल्टेज माल्टोज को ग्लूकोज में, लाइपेज शेष वसाओं को वसीय अम्ल तथा ग्लिसरॉल में बदलेगा और सुक्रेज सुक्रोज को फ्रक्टोज में बदलेगा। पदार्थ का परमाणविक सिद्धांत सर्वप्रथम किसने दिया है? तो पदार्थ का परमाणविक सिद्धांत ये सबसे पहले जॉन डाल्टन ने दिया था, ऑप्शन नंबर बी। धान से निकलने वाली गैस कौन सी है? तो ये मीथेन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ये आपको पता होगा। आगे चलते हैं। छब्बीस नंबर सवाल कहता है कि गुरुत्वाकर्षण बल निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे ज्यादा होता है? विषुवत रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा या ध्रुव पर। तो गुरुत्वाकर्षण बल जो है हमेशा ध्रुव पर सबसे ज्यादा होता है, ऑप्शन नंबर डी। सूची एक को सूची दो से फिर से मिलान करना है। यहाँ पर विटामिन का नाम दिया गया है और उसका रासायनिक नाम दिया गया है। तो vitamin B one, vitamin B one को हम किस नाम से जानते हैं? तो आपको पता होनी चाहिए कि विटामिन बी वन को हम थायमिन के नाम से जानते हैं। क्लियर है, विटामिन बी वन को थायमिन कहेंगे। फिर कहता है vitamin B three, vitamin B three को निकोटिनिक अम्ल कहेंगे। विटामिन ई को हम ई को टोकोफेरॉल कहेंगे और विटामिन के को हम फाइलोक्विनोन कहेंगे। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अट्ठाईस है कि ध्वनि की चाल निर्वात में कितना होता है? तो ध्वनि की चाल जो हमेशा निर्वात में शून्य ही होगा, ऑप्शन नंबर डी।
वीडियो को एक बार आप शेयर करके ज़रूर आ जाएंगे। देखिए हम आपके लिए इतना मेहनत करते हैं तो आपको भी हमारे थोड़ा सा सपोर्ट करना ही पड़ेगा और आप करेंगे, ठीक है। आगे आइए उनतीस नंबर, कहता है एक वर्णांध पुरुष व सामान्य महिला की संतानों में पुत्रों के वर्णांध होने की संभावना कितनी है? तो पुत्र के वर्णांध होने की संभावना जो है जीरो परसेंट है। क्या क्यों? कह रहा है एक वर्णांध पुरुष और एक सामान्य महिला की संतान में पुत्र वर्णांध होने की संभावना कितनी है? तो जीरो परसेंट, क्योंकि ये जो कलर ब्लाइंडनेस की है एक पीढ़ी बाद होता है, यानी कि उसी का नहीं उसके अगले पीढ़ी जो आएगा पुत्र का पुत्र उसमें होगा। तीस नंबर है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान भारत के किस मंत्रालय या संस्था द्वारा जारी किया गया है? सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए, सूचना और प्रसारण मंत्रालय। एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान सूचना और प्रसारण मंत्रालय। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करेंगे। अब यहाँ पर देखिए क्या है, एक तरफ वन है, वन का प्रकार है, दूसरे तरफ स्थान है। तो उष्णकटिबंधीय वन, उष्णकटिबंधीय वन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सही आंसर जो हो जाएगा हमारा साइलेंट वैली। उष्णकटिबंधीय वन साइलेंट वैली यानी कि केरल के आसपास में। शंकु वृक्ष वन की बात करें तो शंकु वृक्ष यानी कि कोणीय वन हमें मिलेगा हिमाचल प्रदेश में। कच्छ वनस्पति की अगर हम बात करें तो कच्छ जो है ये हमें सुंदरबन के अंतर्गत मिलेगा और पतझड़ की बात करें तो राजस्थान में मिलेगा, यानी कि थर्टी वन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा चार दो एक तीन। उष्णकटिबंधीय वन साइलेंट वैली, शंकु वृक्ष हिमाचल प्रदेश, कच्छ वनस्पति सुंदरबन और पतझड़ वन राजस्थान। अब देखिए किन्हीं के मन में सवाल ये होगा कि कच्छ वनस्पति गुजरात के तरफ है यानी कि राजस्थान से बॉर्डर साझा करता है, तो नहीं, कच्छ वनस्पति का मतलब वो नहीं है, कच्छ यानी कि दलदली, तो सुंदरबन हो जाएगा। बत्तीस नंबर है कि नेपाल की सीमा को स्पर्श करने वाले बिहार के जिलों का समूह बताइए। बहुत ही बेहतरीन सवाल है, आप इसको अगर ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगा। पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज, ऑप्शन नंबर ए। पखुई वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? तो पखुई ये जो वन्यजीव अभ्यारण्य है ये अरुणाचल प्रदेश में है। पखुई वन्यजीव अभ्यारण्य अरुणाचल प्रदेश। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? चौंतीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वनस्पति औषधि ये सभी लखनऊ में। अंग्रेजों द्वारा बनाई गई भू राजस्व व्यवस्था की निम्न प्रणालियों में कौन कृषकों के लिए ज़्यादा सुरक्षा प्रदान करता है? तो कृषकों के लिए ज़्यादा सुरक्षा प्रदान करने का काम कौन करेगा? तो रैयतवाड़ी व्यवस्था करता है। सवाल क्या कहता है कि अंग्रेजों द्वारा बनाई गई वह कौन सी भू व्यवस्था है जो कृषकों के लिए ज़्यादा सुरक्षा देता है, किसानों को ज़्यादा सुरक्षा देता है? तो रैयतवाड़ी व्यवस्था। सहायक संधि वेलेजली द्वारा लाई गई निम्न में से किस राज्य के शासक इसमें सम्मिलित नहीं हुए थे? पेशवा, भोसले, सिंधिया और होलकर। तो इसमें सहायक संधि में जो शामिल नहीं हुआ था इसका सही आंसर हो जाएगा होलकर।
सैंतीस नंबर सवाल है कि निम्न में से कौन शासक बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं है? अशोक, कनिष्क, प्रसेनजित और चंद्रप्रद्योत। तो बौद्ध धर्म को नहीं अपनाने वालों में से एक है चंद्रप्रद्योत, ऑप्शन नंबर डी। आगे थर्टी एट कहता है कि बुद्ध की खड़ी प्रतिमा किस काल में बनाई गई? तो गुप्त बुद्ध की जो खड़ी प्रतिमा बनाई गई थी एक कुषाण काल के अंतर्गत कनिष्क के समय में ज़्यादा प्रचलित था। किस राजवंश ने सर्वाधिक सोने के सिक्के चलाए? तो सर्वाधिक सोने की अगर सिक्का का बात करेगा तब हो जाएगा हमारा गुप्त वंश, जबकि सोना का सिक्का चलाने की बात करेगा तो एक इंडो ग्रीक के समय में भी होता है और कुषाण के भी समय में होता है। सीसा बोलेगा तो सातवाहन। यहाँ पे जो है सर्वाधिक सोना तो गुप्त वंश। चालीस है कि निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? हिंदुओं पर लगाया गया कर जजिया कर, मुस्लिमों द्वारा दिया जाने वाला कर जकात, युद्ध में लूट का माल खुम्स, मुस्लिमों द्वारा लिया जाने वाला भूमि कर खराज। तो यहाँ जो सही आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा कि मुस्लिमों द्वारा लिया जा दिया जाने वाला भूमि कर खराज ये गलत है, ठीक है। खुम्स और खराज ये सभी जो है अलाउद्दीन खिलजी के समय में लगाया गया था। तो यहाँ पर जो है सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मुस्लिमों द्वारा दिया जाने वाला भूमि कर खराज ये गलत है। बाकी लूट में जो है ये खुम्स, मुस्लिम द्वारा दिया जाने वाला कर जकात, हिंदुओं पर लगाया गया कर जजिया कर। निकोलो कॉन्टी किस देश का यात्री था? तो निकोलो कॉन्टी जो था ये मुख्य रूप से आता है कहाँ से? इटली से आता है। और किसके समय में आएगा ये आप आप बताएंगे। आपको ऑप्शन देते हैं कृष्ण देवराय या फिर आ, अब्दुल रज्जाक। चलिए बयालीस नंबर है कि विजयनगर साम्राज्य पर सर्वाधिक काल तक किस वंश का शासन रहा? विजयनगर साम्राज्य वही जो कि हरिहर और बुक्का ने बनाया था, तो ये वहाँ पर मुख्य रूप से चार वंश आए थे। उसी चार वंशों में से यहाँ पर सबसे ज़्यादा किसका रहा था? तो संगम वंश का रहा था, है ना। संगम, सुलभ, तुलुब, अराबडू करके ऐसा इसका कथन था। तैतालीस है कि निम्न में से कौन लोहा का अयस्क नहीं है? हेमाटाइट, मैग्नेटाइट, सीडेराइट और मैलेकाइट। तो यहाँ पर देखा जाए तो मैलेकाइट जो है लोहा का अयस्क नहीं है। हीरे का क्रिस्टल किस आकार में होता है? हीरा का क्रिस्टल यानी कि आकार जो होता है यह मुख्य रूप से चतुष्फलकीय होता है, ऑप्शन नंबर बी। एशिया का सबसे पुराना शेयर बाजार कौन सा है? तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा option number D, Bombay stock exchange Asia का सबसे पुराना शेयर बाजार है। निम्न में से किस अर्थशास्त्री ने अवसर लागत का सिद्धांत दिया था? बहुत ही बेहतरीन सवाल है। अवसर लागत का सिद्धांत जो है ये हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, गॉटफ्रीड हाइबर्लर। 46 का ऑप्शन नंबर डी, अवसर लागत का सिद्धांत गॉटफ्रीड हाइबर्लर। आगे सैंतालीस है कि निम्नलिखित को सुमेलित करें, यानी कि पुरस्कार है और क्षेत्र दिया गया है, देखते हैं क्या है। ज्ञानपीठ पुरस्कार की अगर बात करें तो ये आपको हो जाएगा साहित्य का क्षेत्र, ठीक है। भटनागर की बात करें तो भटनागर जो है ये आपका, उसको छोड़िए, अर्जुन पुरस्कार खेल से, भटनागर विज्ञान से, दादा साहेब सिनेमा से। हाँ, अब सुमेलित हो गया। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य, भटनागर विज्ञान, अर्जुन पुरस्कार खेल और दादा साहेब फाल्के सिनेमा से। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, मिला लीजिए 47 का ऑप्शन नंबर बी चार दो एक तीन, ऑप्शन नंबर बी चार दो एक तीन। 48 कहता है कि निम्न में से कौन सी नदी जम्मू एंड कश्मीर में प्रवाहित नहीं होती है? सतलज, झेलम, चिनाब और क्या है, सिंधु, झेलम, चिनाब और सतलज। तो यहाँ जो सही आंसर हो जाएगा 48 का ए, एक और चार जो है जम्मू कश्मीर से प्रवाहित नहीं होती है, सिंधु और सतलज। अब कहेंगे सर जम्मू कश्मीर से तो सिंधु निकलती है, तो वर्तमान समय में जो है सिंधु और लद्दाख के अंतर्गत चला गया है, और सतलज तो नीचे में है हिमाचल प्रदेश के आसपास में, बाकी झेलम और चिनाब जो है जम्मू कश्मीर से निकलता है। सवाल बेहतरीन है, ध्यान में रखेंगे, क्योंकि सिंधु घाटी, सिंधु नदी जो है जब वो ऊपर से आती है मानसरोवर तरफ से तो लद्दाख का हिस्सा में प्रवेश करके आता है, जो कि पहले जम्मू कश्मीर था, वर्तमान में वो लद्दाख है। उनचास कहता है कि निम्न में से मेडागास्कर की राजधानी क्या है? तो मेडागास्कर की राजधानी एंटानानारिवो, यानी कि option number A, option number A. पचास और आखिरी सवाल कहता है कि 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसमें नगरीकरण का स्तर सबसे निम्न है? नगरीकरण यानी कि शहरीकरण सबसे कम कहाँ है? तो इसका आंसर से पहले आप चैनल को Subscribe करिए, और Subscribe किए हैं तो जल्दी से एक बार शेयर करके आइए और लाइक कीजिए, उसके बाद इसका आंसर दीजिए, ठीक है। और पीडीएफ जो है इसका आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेंगे, टेलीग्राम पे दिया हुआ है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पश्चिम बंगाल। अभी यहीं पे ख़त्म नहीं हुआ है, यहाँ पर कुछ स्मरणीय तथ्य भी दिए गए हैं, कुछ छोटे से पॉइंट, उसको भी जान ही लेते हैं हम लोग साथ में। तो देखिए कहता है कि पल्लव वंश का संस्थापक था। पल्लव वंश का संस्थापक सिंह विष्णु को माना जाता है, जिसकी राजधानी कांचीपुरम थी। और कहता है कि मत विलास प्रहसन के लेखक महेंद्र वर्मन इसी वंश से संबंधित हैं। मत विलास प्रहसन के लेखक कौन है? तो महेंद्र वर्मन प्रथम है, जो कि पल्लव वंश से संबंधित हैं। महाबलीपुरम के आकाश या रथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो महाबलीपुरम के आकाश मंदिर का निर्माण नरसिंह वर्मन प्रथम ने करवाया था, जिसने कि बतापी कोंड की उपाधि धारण की थी। बतापी कोंड की उपाधि नरसिंह वर्मन प्रथम। फिर कहता है कि कांची स्थित कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया? इसका सही आंसर हो जाएगा नरसिंह वर्मन द्वितीय। ये सभी पल्लव वंश से संबंधित तथ्य। प्रसिद्ध पुस्तक दस कुमार चरित्र के लेखक दंडी किसके दरबार में? तो नरसिंह वर्मन द्वितीय के दरबार में, ठीक है।
प्रसिद्ध पुस्तक दस कुमार चरित्र के लेखक हैं दंडी, जो कि नरसिंह वर्मन द्वितीय के दरबार में था। नरसिंह वर्मन प्रथम एकाश में मंदिर बनवाया था। मत विलास प्रहसन के लेखक महेंद्र वर्मन सिंह विष्णु के दरबार में रहते थे। तो ये हुआ अब पूरे पचास प्रश्न और कुछ स्मरणीय तथ्य के साथ हमारा आज का प्रश्न समाप्त। इसका अगला सेट बहुत जल्द ही आपको ग्यारह नंबर सेट प्राप्त हो जाएगा। टेलीग्राम पर जाकर के इसके वीडियो और पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ पुनः वही जो आपको बताया गया वो आप करके जाएंगे, और नहीं करके जाएंगे तो कुछ नहीं, यानी कि करके जाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अभी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।